जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का News Master यूट्यूब चैनल पर। यदि आप नोट और सिक्के सेल करना चाहते हैं तो यूट्यूब पर आप इन लोगों से ज़रूर बच कर रहें। यदि आप यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं तो आपको इन लोगों से सावधान रहना चाहिए। कैसे नोट और सिक्के के नाम पर लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और लोगों के नोट और सिक्के नहीं खरीदे जा रहे हैं। अगर आप सच में सेल करना चाहते हैं तो आपको जो मैं नंबर देने वाला हूँ वीडियो में, उसको आप ध्यान से देखिए, उस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कीजिए। तो चलिए बात करते हैं कि किन लोगों से आपको बच के रहना है। सबसे पहली बात कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे तो नहीं, एक ही व्यक्ति ऐसा है जिन्होंने अपने बहुत सारे चैनल बनाए हैं और सभी चैनल पर अलग-अलग जो है नाम से अलग-अलग वीडियोज़ अपलोड करते हैं और वहाँ पर किसी चैनल पर आपको बताएंगे कि इस सिक्के के बदले मैं आपको पाँच किलो सोना दे दूँगा। लेकिन क्या आपको पता है कि पाँच किलो सोना का कीमत कितना होता है? ढाई से तीन करोड़ रुपए। पाँच के जी सोना का कीमत ढाई तीन करोड़ रुपए होते हैं। और ये बात बिल्कुल भी रियल नहीं है। ऐसा वो लोग इस तरह से बोलते हैं जैसे लगता है कि उनके घर में पचास सौ क्विंटल सोना रखा हुआ है कि सभी व्यक्ति को वो पाँच पाँच किलो सोना उस सिक्के के बदले दे देगा। और कुछ लोग बोलते हैं कि वहीं जो व्यक्ति सोना देने की बात करते हैं वहीं आपको बोलेंगे कि स्कॉर्पियो गाड़ी मिल जाएगा, आपको इस नोट के बदले ट्रैक्टर मिल जाएगा, इस नोट के बदले आपको जेसीबी मिल जाएगी, इस नोट के बदले आपको दिल्ली सरकार एक करोड़ रुपए का घर दे रही है। लेकिन मैं आप लोग को पहले भी बताया हूँ कि कोई भी सरकार घर नहीं दे रही है। अगर कोई भी सरकार नोट और सिक्के नहीं खरीद रही है, न तो कोई सरकारी बैंक नोट और सिक्के खरीदती है। इस बात का आप लोग ज़रूर दिमाग में सेट कर लीजिएगा और ये हंड्रेड परसेंट सच है। अगर आपको कोई इस तरह की बात करके बहकाता है कि सरकार खरीद रही है, आप इस बैंक पर जाकर बेच लो, रिजर्व बैंक पर जाकर बेच लो या पोस्ट ऑफिस पर जाकर बेच दो, पोस्ट ऑफिस आपसे ये सिक्के खरीद लेगी, तो ऐसा कभी नहीं होता है। जो व्यक्ति एक नॉर्मल जो नोट और सिक्कों की कलेक्शन करते हैं वो लोग ही नोट और सिक्के खरीदते हैं और वही लोग नोट और सिक्के आगे सेल भी करते हैं। ऐसा नहीं कि नोट और सिक्के नहीं बिकते, लेकिन नोट और सिक्के बैंक या कोई भी सरकारी एजेंसी नहीं खरीदती और न तो आपको किसी नोट के बदले, किसी सिक्के के बदले पाँच किलो दस किलो सोना मिलने वाला है और न ही आपको अट्ठारह लाख या बीस लाख की गाड़ी। कुछ लोग ऐसे बोलते हैं जैसे ये नोट है आपके पास तो ये एक लाख रुपए की है, यदि आप इस नोट को चार नोट एक साथ में बेचते हो तो चार लाख की होनी चाहिए, लेकिन वो लोग बोलते हैं चार नोट एक साथ बेचोगे तो आपके ये पाँच करोड़ रुपए मिलेंगे और उसके अलावा आपको एक जेसीबी, एक स्कॉर्पियो, ये सभी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री कंपनी प्रोवाइड कर रही है। तो उसका वीडियो आपने देखा और आप उसकी वीडियो दोबारा भी देखते, क्योंकि मैंने देखा वीडियो इतना ज़्यादा लोग देख रहे हैं तो क्यों ना वो वीडियो बनाएगा। बहुत ज़्यादा लोग उस वीडियो को देखते हैं। दोबारा भी आप उस वीडियो को इसलिए देखते हैं क्योंकि वहाँ पर अगली वीडियो में बताया जाता है कि दस किलो सोना दूंगा, किसी अगली वीडियो में बताया जाता है कि दिल्ली सरकार आपसे ये सिक्के खरीद लेगी तो दिल्ली सरकार से आप संपर्क कीजिए जाकर, या स्टेट बैंक खरीद रही है, पोस्ट ऑफिस खरीद रही है। अलग-अलग लोगों के नाम, अलग-अलग सरकारी एजेंसियों का नाम यूज करके लोग आपको बेवकूफ़ बनाते हैं। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नोट और सिक्के सेल नहीं होते, नोट और सिक्के सेल होते हैं, ज़रूर सेल होते हैं। जो दस हज़ार के हैं, जो बीस हज़ार के हैं, जो पचास हज़ार, जो दो लाख तीन लाख रुपए के, वो उस कीमत में सेल होते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी नोट और सिक्कों के बदले आपको पाँच किलो सोना और जेसीबी गाड़ी मिल जाएगा।
एक और आप लोगों को एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूँ। देखिए, आपको इस तरह से आप डिमोटिवेट नहीं होना है कि मेरे नोट और सिक्के अब कभी सेल नहीं होंगे। सही बात है कि मुझे जो है इस तरह की बातें की गई, तो आप लोग अगर इस तरह से उस वीडियो को देखेंगे और उस चैनल को, उस व्यक्ति को पहचानेंगे जो आपके नोट और सिक्के इस तरह की बात करके सेल नहीं करवाता, आपको अभी तक सोना या स्कॉर्पियो या जेसीबी नहीं दिया है, तो आप लोग उन व्यक्ति को अगर पहचान जाते हैं और उसकी वीडियो दोबारा नहीं देखते तो वो व्यक्ति इस तरह की बात नहीं करेगा और वो भी एक रियल बायर लेकर आएगा और आपके नोट और सिक्के सेल करवाएगा। लेकिन आप लोग उस वीडियो को फिर देखते हैं क्योंकि उसमें 10 किलो 15 किलो सोना की बात की जाती है। 10 केजी सोना का कीमत हो जाता है लगभग 5-6 करोड़ रुपए। तो इस तरह की बात की जाती है। तीसरा जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, नोट और सिक्कों के फ्रॉड से कैसे बचना है। देखिए, सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि नोट और सिक्कों के नाम पर जो फ्रॉड होते हैं, यदि आप गूगल में टाइप करेंगे old coin buyer contact number तो आपको बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर देखने को मिलेंगे और उस पर यदि आप कॉल करते हैं तो बहुत सारे लोग रजिस्ट्रेशन के नाम पर पैसे मांगते हैं और वो लोग फर्जी होते हैं। जो रियल बायर होगा वो आपसे रजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसे डिमांड नहीं करेगा और न ही आपके आधार ओटीपी या बैंक से रिलेटेड कोई भी ओटीपी की डिमांड करेगा। साथ ही एक और फ्रॉड होता है जो कि यूपीआई आईडी से रिलेटेड। यदि आप फ़ोनपे गूगल पे यूज़ करते हैं तो आपको लोग बोलते हैं कि इस लिंक पर क्लिक करके यहाँ पर आप ये रिडीम कोड डालिए, इतना इतना डालिए, उसके बाद यूपीआई पिन डालिए, आपके खाते में इतने पैसे आ जाएंगे। लेकिन आपको ये गलती कभी नहीं करना है। यदि आपके खाते में कोई पैसे भेजेगा तो उसके लिए सिर्फ अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और आपके नाम की ज़रूरत होती है। यदि आपके गूगल पे या फ़ोन पे की मदद से कोई पैसा भेज रहा है तो उसके लिए सिर्फ आपके मोबाइल नंबर की ज़रूरत होती है, उसे और किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। कोई भी लिंक या कोई भी वेरिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि जब तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाओगे तब तक मेरी कंपनी जो है आपके खाते में पैसे सेंड नहीं कर सकती। जिन लोगों का रजिस्ट्रेशन होता है उसी के खाते में पैसे सेंड किए जाते हैं। तो किसी भी तरह से वो लोग चाहते हैं कि आपसे पैसे हज़ार पंद्रह सौ रुपये ले लिए जाए। किसी एक इस तरह का आपको डॉक्यूमेंट या एक तरह का फ़ोटो भी पेपर का भेज देंगे कि ये जो है इस तरह से आपको फ़ोटो वगैरह चिपकाना होगा इस पर और आपको पंद्रह सौ रुपये देने होंगे। तो आपको उन लोगों के झांसे में मत आना है और कभी भी अपने नोट और सिक्के सेल करवाने के लिए किसी व्यक्ति को कोई पैसा नहीं देना है। दूसरी बात, यहाँ पर एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है, यदि आप नोट और सिक्के सेल करना चाहते हैं। देखिए, कोई व्यक्ति यदि आपको ये बोलता है कि ये नोट और सिक्के पचास कर, पचास लाख का है तो आप मुझसे ये नोट पाँच हज़ार रुपये में ख़रीद लो या पाँच हज़ार में ये सिक्के ख़रीद लो, आप इसको बीस लाख या दस लाख रुपए में सेल कर लेना। तो आपको ये काम नहीं करना, इससे आपके पैसे खो सकते हैं। देखिए, मैं आप लोग को हमेशा सलाह देता हूँ कि जो भी आप नोट और सिक्कों की कलेक्शन करते हैं वो आप जो है इस तरह से करें जैसे कि मार्केट में आपको कोई सिक्का या नोट मिलता है, वहाँ से आप उसका कलेक्शन करें और उसका कलेक्शन करने के बाद ही आप उसे जो है अपने पास रखें और उसको सेल करें। ऐसे में क्या होगा कि आपका पैसा इन्वेस्ट नहीं हुआ रहेगा और आप उस सिक्के को सेल कर सकते हैं और उस नोट को सेल करके अगर आपको मान लीजिए कि आप पाँच रुपये के सिक्के कलेक्शन किए, उसके बदले आपको दस हज़ार रुपये मिल जाता है, तो ये बहुत अच्छी बात है। मैं हमेशा से आप लोगों को समझाते आया हूँ और बहुत सारे लोगों जिन्होंने इस बात को समझा उन्होंने अपने नोट और सिक्के सेल भी कर लिए। तो यदि आप सेल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो आपको बायर का कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहा है इस पर आप संपर्क कीजिए। यहाँ पर मैं ये तो नहीं कहूँगा कि ये बायर आपको पाँच किलो सोना या स्कॉर्पियो या बस इस तरह की एक करोड़ की घर आपको दे देंगे, लेकिन जो आपके नोट और सिक्कों की कीमत होगी वो आप फ़ोटो भेजेंगे इस नंबर पे, उसके बाद वो आपको बताएगा कि कितनी कीमत आपको इसके बदले मिल सकती है। दूसरा जो है एक और तरह का फ्रॉड आता है नोट और सिक्के सेल करने के नाम पर। बहुत सारे लोग जो है नोट और सिक्के जो है यहाँ पर सेल करने के नाम पर लोगों के घर पे जाकर उसके जो आधार कार्ड वेरीफाई करने के नाम पर उसके ओटीपी ले लेते हैं या फिंगरप्रिंट वगैरह ले लेते हैं। तो आपको ऐसा काम नहीं करना है, फिंगरप्रिंट वगैरह किसी भी मशीन पे नहीं देना है और आधार कार्ड की ओटीपी भी किसी को साथ शेयर नहीं करना है। तो ये सभी कुछ जानकारी है आपके साथ। यदि किसी तरह का इस तरह का कोई फ्रॉड कॉल वगैरह आया है या आपको किसी ने गाड़ी या पाँच किलो सोना देने की बात करी है तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि पता चल सके कि कितने लोगों को पता है कि एक नोट या इस सिक्के के बदले पाँच किलो सोना, स्कॉर्पियो गाड़ी, एक करोड़ का घर, ये सभी चीज़ें मिल जाएगी। तो आप लोगों में से जो भी लोग उस वीडियो को देखे हैं उन सब वीडियो को तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि हाँ मैंने उस वीडियो देखा है और वहाँ पर इस तरह की बातें की गई। और अगर किसी को पाँच किलो सोना मिला हो उस वीडियो को देखने के बाद तो वो भी आप लोग कमेंट करिए, ताकि दूसरे लोगों को पता चल सके कि हाँ सही में मिलता है या नहीं मिलता है। क्योंकि किसी के पास अगर पचास क्विंटल सोना होगा, पचास सौ क्विंटल यदि उसके घर में सोना होगा तो वो स्वाभाविक बात है पाँच पाँच किलो सभी को दे सकता है। लेकिन जिसके पास पचास क्विंटल सोना नहीं होगा वो लोग तो दे नहीं सकता है। और एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगा कि देखिए, जो सोना की बात की जाती है, पाँच पाँच किलो दूंगा, अगर मान लीजिए कि एक सौ व्यक्ति, एक हज़ार व्यक्ति के भी नोट और सिक्के खरीदे जाएंगे तो उसके लिए उसको चाहिए पचास क्विंटल सोना। पचास क्विंटल सोना के लिए बहुत सारा परमिशन लेना पड़ता है। कोई भी व्यक्ति पचास क्विंटल पचास क्विंटल सोना जो है एक जगह पे नहीं रख सकता है। तो ये सभी बहुत सारे रूल रेगुलेशन होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग जो अभी नए हैं नोट और सिक्कों के फील्ड में और अनजान होते हैं, उनको बेवकूफ़ बनाया जाता है और उनके जो है वीडियो से वो लोग पैसे कमा लेते हैं और उनके खाता में ओटीपी वगैरह मांग लेते हैं, बोलते हैं इस एप्लीकेशन में ओटीपी डालो, तरह तरह की बात करके उनको जो है बहका दिया जाता है। शुरुआत में बोलते हैं कि मैं आपको मोबाइल नंबर दूंगा, ईमेल आईडी दूंगा, एड्रेस दूंगा, फ़ोन नंबर दूंगा, और बाद में गलत फ़ोन नंबर दे देते हैं, गलत ईमेल एड्रेस दे देते हैं, कोई एड्रेस नहीं बताते, ना तो कोई चालू फ़ोन नंबर देते हैं। तो इसीलिए आप लोग ऐसे व्यक्ति से ज़रूर सावधान रहिए और नोट और सिक्के सेल करने के लिए आपको जो है यहाँ पर एक सही बायर की तलाश करनी होगी। सही बायर को कैसे खोजना है उस सबसे रिलेटेड मैं वीडियोज़ आगे लेकर आता रहूँगा इसी चैनल पर। पहले भी मैंने कुछ वीडियो बताए हैं जहाँ पर नोट और सिक्के कैसे सेल होगा उसके बारे में बात की है, तो आप उस वीडियो को भी चाहें तो देख सकते हैं। और ऐसे फर्जी लोगों से आप यूट्यूब पर सावधान रहे तो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।